दोस्तों, इस वीडियो में थ्री इंडेक्स फंड को मैं कवर करने वाला हूँ अलग-अलग कैटेगरी से, और ये तीनों ही इंडेक्स फंड एक साल के अंदर बेहतरीन रिटर्न्स निकाल के दिए हैं। एक फंड ने 22% से ज़्यादा का रिटर्न्स निकाल के दिया है, दूसरे फंड ने 60% से ज़्यादा का रिटर्न्स निकाल के दिया है, और तीसरे फंड ने 63%, तिरसठ परसेंट का रिटर्न्स निकाल के दिया है, वो भी एक साल के अंदर, और वो भी इंडेक्स फंड में, ना कि इंडिविजुअल स्टॉक में। तो आप भी इंडेक्स फंड में इन्वेस्टिंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको टॉप थ्री इंडेक्स फंड बताने वाला हूं, और वो भी उनके पीयर से कंपेयर करके। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, उसके बाद आपको क्लियर आइडिया चल जाएगा कि आपको किस फंड में निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वेल, अब हम बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला है निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स। तो निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में जो लोग इन्वेस्टिंग करने के बारे में सोच रहे हैं, इस कैटेगरी से मैंने चार फंड सेलेक्ट करा है और इन चारों फंड को मैं एक दूसरे से कंपेयर करने वाला हूं, और लास्ट में आपको मालूम चलेगा कि इन चारों में अगर आप निफ्टी फिफ्टी वाले इंडेक्स में निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो कौन सा इंडेक्स फंड आपके लिए बेटर रहेगा। तो एक बार जल्दी से ओवरव्यू देख लेते हैं इस इंडेक्स फंड के बारे में। तो निफ्टी फिफ्टी नाम से ही मालूम चल रहा है कि ये इंडेक्स फंड निफ्टी फिफ्टी का जो बेंचमार्क है उसको फॉलो करता है। इसका निफ्टी फिफ्टी टीआरआई बेंचमार्क है। वहीं पे अगर हम कंपोजिशन की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी में इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज हैं अलग-अलग सेक्टर से। तो इंडेक्स की ब्यूटी तो यही है कि अगर आप इंडेक्स फंड में निवेश करते हैं तो टॉप फिफ्टी कंपनियों का एक्सपोजर मिल जाता है। वहीं पे अगर हम मार्केट रिप्रेजेंट की बात करें तो ये जो टॉप फिफ्टी कंपनी है अलग-अलग सेक्टर की, पूरे मार्केट का सिक्सटी सिक्स परसेंट से ज़्यादा मार्केट कैप को कवर करती हैं, देख सकते हैं। तो निफ्टी फिफ्टी में क्या है कि जो कंपनी परफॉर्म करेगी वो निफ्टी फिफ्टी में रहेगी, वो वर्ल्ड कप खेलेगी, और जो कंपनी अच्छे से परफॉर्म नहीं करेगी उसको निफ्टी फिफ्टी से बाहर कर दिया जाता है। इसीलिए तो निफ्टी फिफ्टी में बोला जाता है कि इसमें रिस्क आपका मॉडरेट हो जाता है और इसमें आपका पैसा डाइवर्सिफाइड है, क्योंकि अलग-अलग सेक्टर से कंपनियों को सेलेक्ट करा जाता है। वहीं पे अगर हम स्टेबिलिटी की बात करें तो यस, इसमें स्टेबिलिटी बहुत ज्यादा रहती है, क्योंकि इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनी है। तो इनमें क्या होता है, इन कंपनियों में स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, इनमें वॉल्यूम ज्यादा होता है, तो इसमें बाई और सेल की कोई दिक्कत नहीं है। वहीं पे अगर हम लिक्विडिटी की बात करें तो यस, इसमें लिक्विडिटी भी बहुत ज्यादा रहता है। जैसे मैंने आपको बताया कि स्टेबिलिटी भी रहती है और इनमें वॉलेटिलिटी आपको कम देखने को मिलेगी, क्योंकि बड़ी कंपनियां अगर 10-15% डेली ऊपर नीचे जाने लगेगा तो फिर मार्केट का क्या हाल होगा रे बाबा। वहीं पे अगर हम परफॉर्मेंस की बात करें तो यस, ये टॉप 50 कंपनीज जो हैं लगातार रिटर्न्स देती रहती हैं, धीरे धीरे बढ़ती हैं ये, लेकिन ऐसे ऐसे धीरे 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 ग्रो होती हैं। ये सारी कंपनियां नीचे से अच्छा खासा दौड़ लगा चुकी हैं और साइज में हाथी बन गई हैं। अब हम जल्दी से फंड देख लेते हैं इस कैटेगरी से। तो इस कैटेगरी से मैंने चार फंड को सेलेक्ट करा है, UTI Nifty 50 index, ICICI Pru Nifty 50 index, HDFC का मैंने बीएसई सेंसेक्स का प्लान सेलेक्ट करा है और एसबीआई निफ्टी इंडेक्स फंड। तो इन चारों फंड का एक बार हम लोग जल्दी से रिटर्न्स देख लेते हैं। तो यूटीआई निफ्टी 50 इंडेक्स ने वन ईयर में 26.20% का रिटर्न्स दिया है, आईसीआईसीआई निफ्टी 50 ने 26.15% का रिटर्न्स दिया है, एचडीएफसी इंडेक्स बीएसई का जो सेंसेक्स है इसने 23.17% का रिटर्न्स दिया है और एसबीआई निफ्टी इंडेक्स फंड 26.28% का रिटर्न्स दिया है। तो देख सकते हैं कि ये चारों फंड ऑलमोस्ट सेम रिटर्न्स निकाल के दिए हैं, लेकिन यहाँ पे एचडीएफसी सेंसेक्स ने यहाँ पे अराउंड 3% कम रिटर्न्स दिया है। वहीं पे अगर हम थ्री इयर्स का रिटर्न्स देखें तो यूटीआई निफ्टी 50 ने 14.84% का रिटर्न्स दिया है, आईसीआईसीआई निफ्टी ने 14.82% और एचडीएफसी सेंसेक्स ने 14.46% और एसबीआई निफ्टी इंडेक्स फंड ने 14.83% का रिटर्न्स दिया है। तो देख सकते हैं कि रिटर्न्स ऑलमोस्ट सेम ही है, क्योंकि ये चारों ही फंड एक ही बेंचमार्क को, एक ही इंडेक्स को फॉलो कर रहे हैं। इंडेक्स फंड ईटीएफ को ही हम लोग पैसिव फंड बोलते हैं। अगर निफ्टी में तेजी आएगी तो इंडेक्स फंड में भी आपको तेजी देखने को मिलेगी। अगर मार्केट में गिरावट आएगी, इट मींस निफ्टी में गिरावट आएगी, तो आपको इंडेक्स फंड में भी गिरावट देखने को मिलेगी। इंडेक्स फंड ईटीएफ को मैंने कंपेयर करके बताया था, उस वीडियो को नहीं देखा है देखिएगा। टॉप सेवन ईटीएफ मैंने अलग-अलग सेक्टर से सेलेक्ट करके बताया है। अगर आप ईटीएफ में इन्वेस्टिंग करने के बारे में सोच रहे हैं तो उस पर भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, तो वो भी वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगी। देखिएगा, कंपेयर करिएगा, सीखिएगा, उसके बाद डिसीजन लीजिएगा। सुनिए सबकी, करिए मन की, स्टडी करके निवेश करेंगे तभी पैसा बनता है। एक बार हम लोग जल्दी से अब एयूएम देख लेते हैं। तो यूटीआई निफ्टी 50 इंडेक्स का जो एयूएम है 16,924 करोड़ है और आईसीआईसीआई प्रू का है 8,941 करोड़ और एचडीएफसी सेंसेक्स का है 6,802 और एसबीआई निफ्टी 50 इंडेक्स का है 7,310 करोड़। एक्सपेंस रेशियो देख लेते हैं तो यूटीआई निफ्टी 50 का जो एक्सपेंस रेशियो है 0.18% है, आईसीआईसीआई निफ्टी का है 0.17% H D F C index Sensex का जो है 0.20% है और S B I Nifty 50 index का एक्सपेंस रेशियो है 0.20%। पी रेशियो भी मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया सीखने के लिए। तो देख सकते हैं कि इन चारों फंड का जो पी है 30 के ऊपर है। मिनिमम Investment की बात करें तो यूटीआई में आप मिनिमम 500 से SIP शुरू कर सकते हैं। आईसीआईसीआई में आप 100 से आप SIP कर सकते हैं। एचडीएफसी सेंसेक्स का जो इंडेक्स है उसमें भी आप 100 से SIP शुरू कर सकते हैं और एसबीआई निफ्टी 50 का जो इंडेक्स है इसमें मिनिमम 500 से आप SIP शुरू कर सकते हैं, राइट। वहीं पे अगर हम लॉक इन की बात करें तो इन चारों ही फंड में लॉक इन नहीं है। एग्जिट लोड की बात करें तो यूटीआई निफ्टी 50 इंडेक्स में एग्जिट लोड नहीं है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करें तो इसमें भी एग्जिट लोड नहीं है, लेकिन एचडीएफसी index fund सेंसेक्स का जो प्लान है इसमें एग्जिट लोड है 0.25%। अगर इस फंड में निवेश करते हैं और 15 दिन का यहाँ पे है, 15 डेज के अंदर इस फंड से एग्जिट करते हैं तो 0.25% का यहाँ पे पेनल्टी देना पड़ेगा। और एसबीआई निफ्टी 50 इंडेक्स में भी एग्जिट लोड है 0.20, तो इसमें भी 15 डेज है, 15 डेज से पहले फंड को बंद करते हैं तो 0.20% का एग्जिट लोड लगेगा। तो इस कैटेगरी से यूटीआई निफ्टी 50 इंडेक्स और आईसीआईसीआई प्रू निफ्टी 50 इंडेक्स मुझे अच्छा लग रहा है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि निफ्टी 50 इंडेक्स में आपको इन चारों में सबसे अच्छा कौन सा लगा। अब हम अगला इंडेक्स फंड देख लेते हैं, निफ्टी नेक्स्ट 50 से। इस कैटेगरी से मैंने 5 इंडेक्स फंड को एक दूसरे से कंपेयर करा है, तो एक बार इन पे नजर डाल लेते हैं। तो निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स बेंचमार्क इसका निफ्टी नेक्स्ट 50 टीआरआई है। कंपोजिशन की बात करें तो निफ्टी 50 में 50 कंपनियां हैं, तो इन 50 कंपनियों के बाद जिन कंपनियों का नंबर आता है उन स्टॉक को इस इंडेक्स में शामिल करा जाता है। पोजीशन की बात करें तो 51 से लेके 100 तक। मार्केट कैप की बात करें तो टोटल मार्केट कैप का 12 से 13% मार्केट कैप कवर करती है। स्टेबिलिटी की बात करें तो इस इंडेक्स में देखो हायर वॉलेटिलिटी रहती है। देख सकते हैं कि स्मॉल और मिड कैप कंपनियां एक दिन में 5 से 10% रनअप भी दिखाते हैं और उसी तरह से गिरते भी हैं, तो इस कैटेगरी में वॉलेटिलिटी ज़्यादा रहती है। इसमें हाई बीटा वाले स्टॉक होते हैं। लिक्विडिटी की बात करें तो लिक्विडिटी भी डिपेंड करती है, जैसे मैंने आपको बताया कि इस कैटेगरी में थोड़ा सा उठापटक ज़्यादा रहता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो यस, इनमें आपको रिटर्न्स अच्छा मिल सकता है, लेकिन जहां ज़्यादा रिटर्न्स मिलेगा वहां पे रिस्क भी होता है। तो इस कैटेगरी में रिस्क है, लेकिन जैसा रिस्क वैसा रिवॉर्ड। इन सारी कंपनियों में जैसे हमने आपको बताया कि निफ्टी 50 के बाद जो कंपनी आती है उनको इनमें शामिल करा जाता है, तो ये सारी कंपनियां अभी साइज में छोटी हैं, तो इनमें ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है, इसीलिए ये सारी कंपनियां हैंडसम रिटर्न्स निकाल के देती हैं। तो इस कैटेगरी से मैंने फाइव फंड को सेलेक्ट करा है, जिसमें ICICI Pru Nifty next fifty, UTI Nifty next fifty index, Motilal Oswal Nifty next fifty, Axis Nifty next fifty index, LIC Nifty next fifty index. इन पांचों ही फंड का एक बार जल्दी से रिटर्न्स देख लेते हैं। तो ICICI Pru Nifty next fifty ने वन ईयर में 63% का रिटर्न्स दिया है। यूटीआई निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स 62% का रिटर्न्स दिया है। मोतीलाल ओसवाल जो है 61% का रिटर्न्स दिया है। एक्सिस नेक्स्ट 50 जो है 60% का रिटर्न्स दिया है, अराउंड 61% का रिटर्न्स दिया है। और एलआईसी निफ्टी नेक्स्ट 50 जो है 62% का रिटर्न्स दिया है। तो देख सकते हैं कि रिटर्न्स ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन आईसीआईसीआई प्रू और यूटीआई नेक्स्ट 50 इंडेक्स का रिटर्न्स इन तीनों से ज़्यादा है, एक डेढ़ परसेंट देख सकते हो। वहीं पे अगर हम थ्री इयर्स का रिटर्न्स देखें तो आईसीआईसीआई निफ्टी ने 21.84% का रिटर्न्स दिया है। यूटीआई निफ्टी नेक्स्ट 50 जो है 21% से ज़्यादा का रिटर्न्स निकाल के दिया है। मोतीलाल ओसवाल 21.79% का रिटर्न्स दिया है। एक्सिस नेक्स्ट 50 इंडेक्स जो है 25% का रिटर्न्स दिया है और एलआईसी निफ्टी नेक्स्ट 50 21% का रिटर्न्स दिया है। जल्दी से एक बार हम लोग एयूएम पे नजर डाल लेते हैं। तो ICICI Pru Nifty next 50 का जो एयूएम है 4909 करोड़ है। यूटीआई का है 4067 करोड़, मोतीलाल ओसवाल का है 277 करोड़ और एक्सिस निफ्टी नेक्स्ट 50 का है 197 करोड़ और एलआईसी का है 84 करोड़। तो सबसे कम यहाँ पे एवं एलआईसी का है, सबसे ज़्यादा यहाँ पे आईसीआईसीआई और यूटीआई का है, राइट। तो एक्सपेंस रेशियो पे नजर डाल लेते हैं तो आईसीआईसीआई का है 0.30%, यूटीआई निफ्टी नेक्स्ट 50 का एक्सपेंस रेशियो है 0.34%, मोतीलाल का है 0.35%, एक्सिस का है 0.23% और एलआईसी का है 0.32%। पी रेशियो मैंने यहाँ पे यहाँ पे मेंशन कर दिया सीखने के लिए, देख सकते हैं कि अभी 57 के ऊपर चल रहा है। मिनिमम Investment की बात करें तो आप 100 से आईसीआईसीआई निफ्टी नेक्स्ट 50 में एसआईपी शुरू कर सकते हैं। यूटीआई की बात करें तो इसमें मिनिमम 500 से आप एसआईपी कर सकते हैं। मोतीलाल में मिनिमम 500 से एसआईपी कर सकते हैं और आप एक्सिस निफ्टी नेक्स्ट 50 में आप मिनिमम 100 से एसआईपी कर सकते हैं और एलआईसी में 500 से आप मिनिमम एसआईपी कर सकते हैं। लॉक इन की बात करें तो इन पांचों ही फंड में लॉक इन नहीं है। एग्जिट लोड की बात करें तो इन पांचों ही फंड में कोई भी एग्जिट लोड नहीं है। तो इन पांचों फंड में मुझे आईसीआईसीआई प्रू, यूटीआई और एक्सिस निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स, ये तीनों ही फंड बेटर लग रहे हैं। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इस कैटेगरी से इन पांचों में सबसे बेटर कौन सा लगा। आगे बढ़ते हैं और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगला जो कैटेगरी है निफ्टी स्मॉल कैप 250।
इंडेक्स, मालूम ही चल रहा है नाम से कि इस इंडेक्स में 250 कंपनियां हैं, माइक्रो कैप और स्मॉल कैप कंपनियां होती हैं इनमें। इनमें रिस्क ज़्यादा होता है, हाई बीटा वाले स्टॉक होते हैं, तो आप रिस्क ले सकते हैं, तभी आपको ऐसे फंड में निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए। और याद रखिए, जब भी स्मॉल कैप कैटेगरी में निवेश कर रहे हैं तो एटलीस्ट आपको सेवन ईयर प्लस तो Investment करना ही चाहिए। ऐसा नहीं कि दो साल या एक साल के लिए या सिक्स मंथ के लिए निवेश कर रहे हैं तो चलो स्मॉल कैप में निवेश कर लें, नहीं, पहले गोल देखिए कितना रिस्क ले सकते हैं और आपका Investment होराइजन क्या है। अगर Investment होराइजन लॉन्ग टर्म है और आप यंग हैं तो बिल्कुल आप इस कैटेगरी में निवेश कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि इस कैटेगरी में आपको हैंडसम रिटर्न्स मिलता है और आप यंग हैं और इनमें भी जो कंपनियां हैं वो भी यंग होती हैं, तो इन सारी कंपनियों में ग्रो होने की अपॉर्चुनिटी बहुत होती है। तो इस कैटेगरी से मैंने तीन फंड को सेलेक्ट करा है, Nippon India Nifty small cap 250, Motilal Oswal Nifty small cap 250, ICICI Pru Nifty small cap 250। Returns देख लेते हैं तो Nippon India Nifty small cap ने 60% से ज़्यादा का रिटर्न्स निकाल के दिया है एक ही साल में। मोतीलाल की बात करें तो इसने 59.70% का रिटर्न्स दिया है। ICICI Pru Nifty small cap ने 59.29% का रिटर्न्स दिया है। वहीं पे अगर हम थ्री इयर्स का रिटर्न्स देखें तो Nippon India Nifty small cap ने 25.31% का रिटर्न्स दिया है। मोतीलाल ओसवाल ने 25% का रिटर्न्स दिया है। ICICI Pru Nifty small cap ने 22% का रिटर्न्स दिया है। वहीं पे अगर हम फंड साइज की बात करें तो निप्पॉन इंडिया का एयूएम है 1260 करोड़, मोतीलाल का है 687 करोड़, ICICI Pru Nifty 250 इंडेक्स का एयूएम है 299 करोड़। तो AUM Nippon India Nifty small cap का ज़्यादा है। एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो इन तीनों ही फंड में सबसे कम एक्सपेंस रेशियो यहाँ पे ICICI Pru Nifty small cap का है, राइट। वैसे निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप का भी एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा ही ज्यादा है, इतना एक्सेप्टेबल है। पी रेशियो की बात करें तो देख सकते हैं कि 45.54 पी के मल्टीपल पर अभी मिल रहा है। मिनिमम Investment की बात करें तो Nippon India Nifty small cap 250 में आप मिनिमम आप 100 से SIP कर सकते हैं, मोतीलाल में मिनिमम 500 से SIP कर सकते हैं और ICICI Pru Nifty small cap में 100 से SIP कर सकते हैं। लॉक इन की बात करें तो इन तीनों ही इंडेक्स फंड में लॉक इन नहीं है। एग्जिट लोड की बात करें तो इन तीनों ही फंड में एग्जिट लोड नहीं है। तो इस कैटेगरी में आपको निवेश करना है तो भैया पहले रिस्क देख लीजिएगा, रिस्क से पहले अपना गोल देखिएगा। अगर आपका गोल और Investment होराइजन लॉन्ग टर्म है, सात साल से ज़्यादा है, तो आपको बिल्कुल इस कैटेगरी में निवेश करना चाहिए और आप यंग हैं तो, राइट। तो इस कैटेगरी से मुझे Nippon India Nifty small cap 250 और ICICI Pru Nifty small cap 250 index, ये दोनों ही फंड मुझे अभी पसंद आ रहे हैं। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इन तीनों ही कैटेगरी में सबसे बेस्ट फंड आपको कौन सा लगा। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा और एक कमेंट जरूर करिएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। Thank you.